हेलो फ्रेंड्स वंस अगें वेल्कम बैक इन माई इटो चनल दोस्तों आज का जो वीडियो होने वाला यह बहुत ही इंट्रेस्टिंग वीडियो होने वाला इस वीडियो में हम लोग देखेंगे अबाउट पहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं और उनको नहीं पता होता है और कई लोगों ने कमेंट किया सर इसके बारे में बताएए उसके लिए कौन को साफ्टेर यूज करते हैं वीडियो को पूरा लास्त देखिएगा और लेखने से पहले आपको अगर अच्छा लग रहा है तो उसको लाइक और सेर और सब्सक्राइब भीज करिएगा जिससे कि हम और डिर सारे वीडियो इस टॉपिक आते रहे हमारे साथ दोस्तों जो इस टॉपिक है इस टॉपिक में हम लोग सबसे पहले हमने बोला आपको टूडी क्या होता है टूडी महलब एक्स एंड य प्लेस म और तीनों प्लेन उसको हम लोग क्या करते हैं 3D करते हैं बहुत से लोगों को पता है कि 3D के लिए जो सॉफ्टेयर से मार्केट में कौन को से सॉफ्टेयर है रैबिट है और रैबिट के अलामा आपके पास आर्ची कैड है गूल इसके चप है ऑटोकेड में भी 3D अभी है तो कई से डेड़ सारे सॉफ्टेयर जिनको यूज करके हम लोग 3D को पर काम कर सकते हैं पर जब बात आती 4D के तो बहुत कम लोगों को पता होता है कि 4D क्या होता है तो 4D जो सॉफ्टेयर है 4D करता क्या यह आपको पता होना चाहिए तो 4D टाइम सेडिवलिंग करता है क्या करता है तैम सेडिवलिंग में कितने टाइम में क्या result आएगा हमारे structure का हमारे like जो भी हम लोग intra building बना रहे हैं उसका क्या result आएगा किदने time पे यह कौन बताता है यह बताता है 4D इसके लिए कई software है लेकिन जो सबसे अच्छा और सक्षे software हो है नभी स्वर्ट में आप 3D इंवलब की आप बता सकते हो कि यह time पे इतना इस time पे इतना इस time पे इतना आप आपने देखा होगा करी अगर देखा होगा कि इस पहले फूटिंग आ रही है फूटिंग बद कॉलम आ रहा है कॉलम वाश्लैप स्लैप के बाद next प्लोर next प्लोर next प्लोर तो यह जो time के साथ animation हो रहा है that animation is called 4D ठीक है तो time का scheduling के साथ जो animation है इसको क्या बोलते हैं दोस्तों 4D और इसके लिए जो सबसे अच्छा software है वो क्या है नहीं स्वर्क मलब अगर करना हो तो xyz तीनो प्लेन प्लस time scheduling इसको क्या वो लेंगे टोटल को टोटल को वो लेंगे 4D अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर्फ 4D किया लाओं आप 5D के बारे में भी बताई तो हां जी 5D भी बहुत important है 5D क्या होता है 5D में हम लोग time schedule को नहीं हम लोग cost schedule को देखते हैं मलब cost इस month में इतना cost लग जाएगा इस month में इतना project में cost लग जाएगा इस month में इतना cost लग जाएगा इसको calculate करने के लिए भी हम लोग नहीं भी स्वर्क software यूज़ करते हैं जिसके तो बहुत ही अच्छी तरीके से हम लोग cost scheduling कर सकते हैं और क्या बोलते हैं पूरा का पूरा वी आईयम का 5D complete कर सकते हैं तो 5D means xyz plus cost cost on time तो time के according cost आता रहे that is called 5D अब दोस्तों इसके बाद बात आती है 6D कि बहुत कम लोगों ने सुना होगा 6D के बारे में तो मैंने आज सोचा कि आपको 6D के बारे में भी explain करूँ तो दोस्तों 6D जो software है 6D एक्षिली जो है 6D में होता क्या है 6D में हम लोग देखते हैं कि जो पूरे फ्लैट पे पूरे हमारे जितने अभी बिल्डिंग्स है उन बिल्डिंग में कितना energy के consumption की जरूवत है वो सब चेक करने के लिए हम लोग क्या करते हैं इसको चेक करते हैं कि proper solar like sun की light आ रही है किने हमारे हर एक बिल्डिंग पर क्योंकि sun की light नहीं आ रही है तो building मे अच्छा smell नहीं आता हो और फिर उसे हिसाब से कई कर लोग कंप्लेंड करते हो building का growth रूख जाता है तो इससे अच्छा होता है कि हम लोग को 6D पे analysis करके मिंस हमको देख लेना चाहिए उसमें energy कितनी आ रहे है उसमें sunlight कितनी आ रहे है और उसमें solar panel से कितने solar बंच से कितना ज्यादा हमारा light कर सकते हैं कितना हम लोग सेफ कर सकते हैं इसके बाद आता है लास्ट में 70 जो की बहुत ही like अच्छा है उसमें हम लोग देखते हैं maintenance के बारे में like अगर हमने एक तरी किसी बोल सकते है management का software क्यों कि management का method है क्योंकि उसमें हम लोग देखते हैं कि light का consumption चेकिंग करने का काम maintenance and repairing का कौन करता है 7D करता है 7D हम लोग देखते हैं कि sunlight इतनी आ रही है हाँ आ रही है यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर श्रॉफोगेशन की problem नहीं होगी building में हाँ नहीं आएगी यह सारी चीजे चेक करने का काम क्या करता है 7D करता है दोस्त अब आप बोलोगे कि sir इसमें 3D, 3D, 4D, 5D करते क्यों है करते इसलिए हैं इसमें कि जो भी इसमें extra cost हो जो की फालतू में लग रही हो वो सारी cost को हम लोग reduce कर सकें और क्योंकि आपको पता है कि एक component बहुत मांगा पड़ता है एक beam एक column बहुत जादा मांगा जाता है तो अच्छा होगा कि हम लोग इकडम प्रापर जितना cost चाहिए जितना वी बीउ मॉडइलिंग किया जाए अतना ही देखा जाए और हमें time के साथ देखा जाए कि हम कितने time में कितना पैसे चाहिए वो सब लोग हम दीप सकते हैं को प्यृधियम कितने time पे हमको कितना costing ची दो आगर आपको 5D तक भी जाना है तो 5D के लिए भी आप कमेंट करिए जो भी आपके पास doubt है या questions है उनको आप नीचे कमेंट करेंगे दोस्तों तभी हमारे पास और फेस्बूक के ग्रूप्स पर एक मेरे लिंक को शेर करके दीजिए जिसे ज्यादा ज्यादा ट्रेफिक आ सके और मैं ज्यादा से ज्यादा इंफर्मेटिक ट्रोपिक्स ले के आ सको आप तक थेंक्यू सो मच पर वाचिन दिस वीडियो होपी लाइक डिस काईज